Hello friends, you are welcome to my channel Study with Arti Gupta. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग एक शॉर्ट स्टोरी पढ़ेंगे। इस शॉर्ट स्टोरी का नेम है the beggar. इसको लिखा था रशियन राइटर और प्ले राइट एंटन चेखव ने। फ्रेंड्स, टाइटल से ही समझ में आ रहा होगा कि स्टोरी किस पे बेस्ड है। The beggar मतलब ये स्टोरी बेस्ड है एक भिखारी पे। बट हम लास्ट तक ये देखेंगे कैसे एक भिखारी की लाइफ में यू टर्न आता है और उसकी लाइफ पूरी तरीके से चेंज हो जाती है। उसकी लाइफ कैसे चेंज होती है, इसके पीछे किसका हाथ होता है, ये सब हम आगे देखेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आइए देख लेते हैं कि इस शॉर्ट स्टोरी में है क्या। जब ये स्टोरी स्टार्ट होती है तो हम देखते हैं कि एक भिखारी, एक एडवोकेट जिसका नेम है सरजी, उससे रिक्वेस्ट करता है कि आप प्लीज़ मुझे कुछ पैसे दे दीजिए, मैंने पिछले तीन दिनों से कुछ भी नहीं खाया है, इवन मेरे पास रहने के लिए भी जगह नहीं है। उस सरजी को विश्वास दिलाने के लिए वो भगवान की कसम खाता है और अपने बारे में आगे बताता है कि मैं पिछले आठ सालों से मैं एक स्कूल में टीचर था, लेकिन कुछ लोगों के षड्यंत्र की वजह से मुझे वो स्कूल छोड़ना पड़ा और तब से मेरे पास एक साल होने वाला है, मेरे पास कोई काम नहीं है। सरजी ने उसकी तरफ मुड़ के देखा, उसके फटे चिथड़े कपड़े, उसने एक ओवर कोट पहना हुआ था, आंखें एकदम ड्रंकर्ड थी, चेहरे पे रेड कलर का, गालों पे स्पॉट्स भी था। उसका एक जूता ऊंचा था और एक जूता उसका नीचा था। सरजी को कुछ याद आता है। सरजी कहता है, क्या इससे पहले भी मैं तुमसे मिल चुका हूँ? और सरजी बोलता है कि मैं तुमसे कल सेडोवा स्ट्रीट पे मिला था, तब तुमने मुझसे बताया था कि तुम एक स्टूडेंट हो और तुम्हें स्कूल से निकाल दिया गया है, तुम्हारे कॉलेज से या स्कूल से तुमको निकाल दिया गया है और तुम चाहो तो तुम मुझे अपने पेपर्स भी दिखा सकते हो। क्या तुमने ऐसा नहीं कहा था? वो कहता नहीं नहीं, मैंने ऐसा नहीं कहा था। उसकी बात सुन के सरजी बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाता है और वो वहाँ से जाने लगता है। भिखारी फिर से उससे बोलता है कि हाँ आपने सही कहा, और वो उस अपनी बात एक्सेप्ट कर लेता है। बोलता है कि मैं क्या करूँ, मैं झूठ ना बोलूँ तो मैं क्या करूँ, अगर मैं झूठ नहीं बोलता तो कोई मुझे काम नहीं देता। पहले मैं एक रशियन बैंड के साथ मैं रहता था, मैं साथ में उनके गाना गाता था, लेकिन मेरी ड्रंकन कंडीशन की वजह से उन लोगों ने मुझे निकाल दिया। तब से मैं बहुत परेशान हूँ, मैं क्या करूँ। उसकी बात सुन के सरजी बोलता है, क्या करूँ से क्या मतलब है, काम करो, काम कर सकते हो ना। उसने कहा काम? सरजी ने कहा हाँ काम। क्या तुम लकड़ियाँ काट सकते हो?
अब उसका मन नहीं था लकड़ियाँ काटने का, लेकिन वो अपने ही वर्ड्स में, अपनी ही बातों में वो बैगर बहुत बुरी तरीके से फंस चुका था। उसने हाँ कर दिया। उसने कहा, मेरे साथ साथ आ जाओ। वो भिखारी उस सरजी के साथ साथ उसके घर तक जाता है। सरजी अपने कुक ओल्गा को बुलाता है। ओल्गा जो कि एक फीमेल कुक है सरजी के घर पे। और सरजी उससे बोलता है कि ओल्गा, इसको अपने साथ ले जाओ और इसको लकड़ियाँ काटने का काम दे दो। और वो जाता है अपने डाइनिंग रूम में, सरजी। उस डाइनिंग रूम में एक विंडो थी और उस विंडो से वो आंगन, वो शेड जहाँ पे लकड़ियाँ काटी जाती थी, उस विंडो से दिखाई देता था। सरजी देखता है कि कैसे ओल्गा उसको अपने साथ लेके जा रही है और वो जो भिखारी है वो इस तरीके से चल रहा है, उसकी चाल से पता चल रहा है कि उसका बिल्कुल भी मन नहीं है काम करने का, वो बिल्कुल भी मेहनत का काम नहीं करना चाहता। और सरजी क्या देखता है कि उसने लकड़ी उठाई एक, उसने अपने पैरों के बीच में फंसाई और उसमें कुल्हाड़ी मारी और वो लकड़ी नीचे गिर गई। उसने दोबारा फिर ऐसा ही किया और फिर से वो लकड़ी नीचे गिर गई। वो इस तरीके से लकड़ी पे कुल्हाड़ी मार रहा था कि मानो उसके पैरों पे वो कुल्हाड़ी ना लग जाए, कहीं उसके पैरों की उंगलियां ना कट जाए। सरजी को ये देख के बहुत ही ज़्यादा दया आ जाती है। वो सोचता है मैंने किस दुबले पतले ड्रंकन इंसान को ये काम दे दिया करने के लिए, ये तो कर ही नहीं पाएगा। उसके कुछ देर के बाद ओल्गा आती है और बोलती है कि सारी लकड़ियाँ काट दी गई हैं। तो सरजी उससे बोलता है कि ठीक है, उसको हाफ रबल दे दो। रबल जो कि रशिया की करेंसी है। उसके बाद वो बोलता है कि इसको बोल दो कि अगर तुम्हें काम की ज़रूरत हो तो हर महीने की पहली तारीख को फर्स्ट डे आ जाया करो। उसके बाद बार बार हम सरजी को, सरजी के आंगन में हम देखते हैं उसको काम करते हुए। हर बार जब भी वो आता है उसके लिए कोई ना कोई काम उसके लिए ढूंढ के रख दिया जाता था। जैसे कि कभी लकड़ियों को अरेंज करना है, कभी गद्दे से धूल निकालनी है, कभी बर्फ़ साफ़ करनी है, इस तरीके के काम। उसके बाद एक बार क्या किया, सरजी एक दूसरे घर पे शिफ्ट हो रहा था। सरजी ने गाड़ी भी बुलाई हुई थी और इसको भी बुलाया हुआ था, भिखारी को। भिखारी आता है, पूरा सामान शिफ्ट करा देता है, लेकिन आज बहुत ही ज़्यादा निराश होता है, बहुत ही सोबर दिख रहा था क्योंकि आज उसने ड्रिंक बिल्कुल भी नहीं की हुई थी।
जब वो जा रहा होता है सामान शिफ्ट कराने तो वो लक, गाड़ी वाला इसका मजाक भी उड़ाता है, इसके कपड़ों का, इसके आलसीपन को लेके, ये सिर झुकाए हुए था तो काफ़ी वो जो गाड़ी वाला होता है मजाक उड़ाता है, लेकिन ये कोई भी रिप्लाई नहीं करता। उसके बाद जब काम ओवर हो जाता है तो सरजी इसको पैसे देता है, कहता है कि ये लो, ये तुम पैसे रख लो अपने पास, ये तुम्हारी मेहनत के लिए पैसे हैं। उसके बाद सरजी से पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है? ये बताता है लशकॉफ, मेरा नाम लशकॉफ है। उसने कहा क्या तुम कुछ और काम करना चाहोगे? क्लीनर काम मतलब साफ़ सुथरा काम करोगे? क्या तुम लिखना पढ़ना जानते हो? क्या तुम लिख सकते हो? ये बोलता है यस I can, मैं लिख सकता हूँ। सर जी इसको एक लेटर देता है और बोलता है इसको लिख के मेरे फ्रेंड के पास जाना और वो तुमको कुछ ना कुछ काम दे देगा। ये सरजी के फ्रेंड के पास जाता है, इसको काम वहाँ पे मिल जाता है। अब दो साल बीत जाते हैं। दो साल बीतने के बाद एक दिन सरजी थिएटर में होता है तो वो देखता है कि उसके पास एक शॉर्ट स्ट्रक्चर मैन खड़ा हुआ है। सरजी को देर नहीं लगती और सरजी पहचान जाता है कि ये कोई और नहीं, ये लशकॉफ है। इन दोनों की मुलाकात होती है और लशकॉफ भी पहचान जाता है, इसको काफ़ी thank you बोलता है। और सरजी पूछता है लशकॉफ आजकल तुम क्या कर रहे हो? बोलता है कि मैं एक नोटरी का काम कर रहा हूँ। नोटरी का मतलब वो पर्सन जो कि लीगल डॉक्यूमेंट्स चेक करने का काम करता है। और आगे बताता है कि मैं एक महीने में थर्टी फाइव रबल्स में कमा लेता हूँ। ये बात सुन के सरजी बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है thank you so much कि तुमने मेरी बातों को याद रखा। जब तुम जा रहे थे तो मैंने तुमसे कहा था कि अब तुम ड्रिंक मत करना और अच्छे से काम करना, और फाइनली तुम सक्सेस हो गए। काफ़ी देर इन दोनों के बीच में बात होती है और एक दूसरे को ये लोग thank you बोलते हैं। लास्ट में ये जो लशकॉफ होता है ये कहता है कि मैं आपकी वजह से तो मैं सही रास्ते पे आ ही गया हूँ, लेकिन जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है वो है ओल्गा का। सर जी पूछता है ये कैसे? कहता है कि सर मैंने आपके लिए एक भी सिंगल लकड़ी नहीं काटी, वो सारी लकड़ियाँ ओल्गा ने काटी थी। मैं जब जब वहाँ पे होता था, मैं जब जब आपके घर काम करने आता, ओल्गा मुझे देखकर बहुत रोती और बोलती कि तुम्हारे लिए इस वर्ल्ड में कोई जगह नहीं है, तुम अकेले हो, तुम नरक में जाओगे, तुम कुछ नहीं कर सकते। और मेरे सामने वो फूट फूट कर रोने लगती। मुझे नहीं पता कि उसके वर्ड्स की वजह से या उसके अच्छे कामों की वजह से मैं चेंज हो गया, लेकिन मेरे मन में उसके लिए बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट है। उस ओल्गा की वजह से ही मैं चेंज हुआ हूँ।
ये सब बात करने के बाद वो कहता है कि अब जाने का समय हो गया है और क्योंकि बैल लग चुकी होती है और वो मूवी देखने जा रहा होता है। और यहाँ से फिर ये दोनों अलग हो जाते हैं और Lushkoff उसको सर्जी को झुक के प्रणाम करता है और वो वहाँ से गैलरी की तरफ चला जाता है। यहाँ पे हमें ये पता चलता है कि किस तरीके से वो बैगर जिसका नेम Lushkoff था वो किसकी वजह से चेंज हुआ। सर्जी ने तो कोशिश की ही थी, लेकिन जो मेन था, जो जिसका मेन हाथ था, वो थी उसकी कुक ओल्गा। ओल्गा की वजह से ही उसे ड्रिंक करना बंद कर दिया था और वो सही रास्ते पे आ गया था। और फ्रेंड्स, यहाँ पे ये स्टोरी फिनिश हो जाती है। I am sure कि आपको समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.